Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का पुनः स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे 20 अक्टूबर 2020 हिमाचल प्रदेश राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय एमसीक्यू के बारे में। आइए शुरुआत करते हैं पहले राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय एमसीक्यू के बारे में। पहला प्रश्न है, कौन सा देश मंगल ग्रह पर अपने नागरिकों को ले जाने और चांद पर एक महिला को उतारने वाला विश्व का पहला देश बनने के लिए अग्रसर है? देखिए, काफ़ी बेहतरीन काम है। मंगल ग्रह और चांद पर यदि फीमेल्स को उतारा जाता है और विश्व का ऐसा कारनामा करने वाला कोई पहला देश है तो डेफिनेटली कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अभ्यर्थियों के लिए भी प्रश्न इंपॉर्टेंट माना जा सकता है। चीन, जापान, नेपाल या अमेरिका? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी यानी America is the right answer. START जो हाल ही में खबरों में थी किस आ, किन देशों के साथ जुड़ी हुई है? देखिए, स्टार्ट की पहले फुल फॉर्म याद रखिएगा, स्ट्रेटेजिक आर्म्स रिडक्शन ट्रीटी है, ठीक है जी। तो आपने पहचानना है किन दो देशों के बीच में यह जुड़ी हुई है। चीन और भारत के बीच में, अमेरिका और चीन के बीच में, अमेरिका और रूस के बीच में, भारत और पाकिस्तान के बीच में। तो आपको बता दें इस प्रश्न का जो सही उत्तर है भारत, अमेरिका और रूस। याद रखिएगा, अमेरिका और रूस के बीच में स्टार्ट संधि जुड़ी हुई है। यदि आप 2019 की एचएस परीक्षा का पेपर देखेंगे तो उसमें भी एक प्रश्न ऐसा पूछा गया था जो कि रिसेंटली एक संधि हुई थी, उसकी तिथि उन्होंने पूछ ली थी। तो हो सकता है ये प्रश्न आपसे आने वाले किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछ लिया जाए। कौन सा देश फेस स्कैन करने वाला पहला देश बन गया है? थाईलैंड, भूटान, नेपाल या फिर सिंगापुर। तो देखिए, जो फेस स्कैन करने वाला पहला देश बना है, इस देश का नाम है ऑप्शन नंबर डी यानी Singapore is the right answer. 16 October 2020 को स्थापना छठवां स्थापना दिवस किसके द्वारा बनाया गया? थर्टी सिक्स्थ जो एस्टेब्लिशमेंट डे बनाया गया किसके द्वारा बनाया गया? आईटीबीपी, एसएसबी, एनसीसी या फिर ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 में किस देश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? भूटान, नेपाल, बेलारूस या फिर पाकिस्तान। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में जो नंबर वन पे है वो बेलारूस है। दिल्ली और जिला क्रिकेट संघ के नए अध्यक्ष के रूप में निर्विरोध किसे चुना गया? अरुण धूमल, विक्रमा विक्रमादित्य साहेब पटेल और या फिर पूर्व वित्त मंत्री स्वर्गीय अरुण जेटली के पुत्र है रोहन जेटली। तो आपको पता होगा इस स्टेडियम का जो नामकरण है वो भी पूर्व फाइनेंस मिनिस्टर है अरुण जेटली, उनके नाम पर किया गया है। आ, तो इनके पुत्र है रोहन जेटली, इन्हें बनाया गया है एट प्रेजेंट दिल्ली और जिला क्रिकेट संघ के नए अध्यक्ष का निर्विरोध अध्यक्ष इन्हें चुना गया है।
इन्फ्यूसर और सीलम समाचार पत्रों की सुर्खियों में रहे किस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं? पर्यावरण, शिक्षा, आविष्कार या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है पर्यावरण। ये पर्यावरण के क्षेत्र से जुड़े हुए, यानी ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। अलाइड सर्विसेज में एक या दो प्रश्न ऐसे जरूर पूछे जाते हैं, तो अच्छे से आप लोग इन प्रश्नों को भी रिमेंबर रखने का प्रयास करते रहिए। न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री जेसिंडा ऑर्डन की पार्टी का नाम क्या है? कल एक स्टूडेंट ने हमें कमेंट में भी पूछा था, तो आज इसका उत्तर हम यहाँ पे बताने जा रहे हैं। Democratic party, labour party, Republic party या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इनके राजनीतिक दल का नाम है लेबर पार्टी। दूसरी बार इन्हें बहुमत प्राप्त हुआ है और इस बार स्पष्ट बहुमत प्राप्त हुआ और दूसरी बार ही आ, जो जेसिंडा ऑर्डन है न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री बनेगी। Wild life photographer of the year का पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? कंगना रनौत, ऐश्वर्या श्रीधर, ऐश्वर्या राय या फिर कैटरीना कैफ। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऐश्वर्या श्रीधर। आपको बता दें आज बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न थे इस सेशन में, क्योंकि जो फर्स्ट पहला कोई काम होता है वहां से तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में प्रश्न जरूर पूछा ही जाता है। आगे डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश के बहुत ही महत्वपूर्ण एमसीक्यू के बारे में। पहला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में कहां पर दो कॉमन इन्फ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट स्थापित किए जाएंगे? काला अंब गोदपुर या फिर शिमला ब मनाली, सुंदरनगर ब सिराज या नाहन ब अन्नी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए काला अंब गोंदपुर में। याद रखिएगा केंद्र सरकार द्वारा इन्हें स्थापित करने के लिए पंद्रह पंद्रह करोड़ रुपए की सहायता उपलब्ध करवाई जाएगी। अगला प्रश्न है थ्री जीरो यानी जीरो संक्रमण, जीरो मौत और जीरो भेदभाव मुहिम किस बीमारी को समाप्त करने के लिए हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा चलाई गई है? कैंसर, एड्स, कोरोना वायरस या फिर सर्दी जुकाम। तो ये मुहिम चलाई गई है एड्स एड्स को ख़त्म करने के लिए हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा। और देखिए याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश सरकार केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित लक्ष्य के अनुसार वर्ष 2030 तक सार्वजनिक स्वास्थ्य खतरे के रूप में राज्य से एड्स का उन्मूलन करने के लिए प्रतिबद्ध है। प्रदेश में 35 एकीकृत जांच एवं परामर्श केंद्रों आईसीटीसी के अतिरिक्त दो मोबाइल आईसीटीसी के माध्यम से भी एचआईवी जांच सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी। यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, देखना किसी न किसी परीक्षा में आपको जरूर देखने को मिलेगा। विशेष तौर से नायब तहसीलदार की परीक्षा में इस तरह के प्रश्न देखने को मिलते हैं।
हिमाचल प्रदेश केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर कुलदीप अग्निहोत्री कब नियुक्त हुए थे? आजकल समाचार पत्रों की सुर्खियों में भी है। इस प्रश्न का सही उत्तर है 20 अप्रैल 2015 को अपॉइंटमेंट हुई थी। जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है हिमाचल प्रदेश में, उसके कुलपति बने थे डॉक्टर कुलदीप अग्निहोत्री जी और इनका कार्यकाल अप्रैल 2020 में समाप्त हो गया, लेकिन कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण इन्हें एक्सटेंशन दी गई है और कुछ ही दिनों में आप देखेंगे इस केंद्रीय विश्वविद्यालय में नए कुलपति की कुलपति की नियुक्ति होने जा रही है। हिमाचल प्रदेश केंद्रीय विश्वविद्यालय धर्मशाला के पहले स्थायी कुलपति कौन थे? प्रोफेसर कुलदीप अग्निहोत्री, प्रोफेसर फुरकान कमर या फिर प्रोफेसर जिग्ने बाबा या फिर प्रोफेसर अरुण तिवारी। तो आपको बता दें इस प्रश्न का सही उत्तर है option number B, professor Furqan Qamar. याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश केंद्रीय विश्वविद्यालय धर्मशाला के पहले स्थायी कुलपति नियुक्त हुए हैं। और देखना यहाँ से जैसे हम बात करते हैं, अभी कुछ दिन पहले की परीक्षा हुई थी, उसमें एचपी यूनिवर्सिटी के कुलपति फर्स्ट कुलपति पूछ लिए गए थे। तो ऐसे बहुत ज़्यादा प्रश्न रिपीट होते रहते हैं। अब देखिए इस तरफ से प्रश्न अभी तक नहीं बना है सेंट्रल यूनिवर्सिटी से इस तरह का, आने वाले समय में आपको एक प्रश्न देखने को मिल सकता है। एक और चीज़ याद रखिएगा, धर्मशाला के समीप में ही एक स्थान है जहाँ पर इस यूनिवर्सिटी का कैंपस बनेगा। दूसरा स्थान है देहरा में, ठीक है जी। तो दो जगह पे यहाँ पे यूनिवर्सिटी के कैंपस स्थापित किए जाएंगे। और जनवरी 2010 से लेकर जून 2014 तक का कार्यकाल रहा है प्रोफेसर फुरकान कमर का। आजकल नवरात्रि चल रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा मंदिर सुर्खियों में रहते हैं। आप लोग भी कमेंट सेक्शन में लिखिएगा आपके नज़दीक में कोई मंदिर, और हम उन मंदिरों को अपनी जो हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब है उसमें भी सम्मिलित करेंगे। भीमाकाली माता का मंदिर मंडी जिला में कहाँ पर स्थित है? सुंदरनगर, बहिउली, जोगिंदरनगर या फिर सरकाघाट। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है भीमाकाली मंदिर है बहिउली। देखिए याद रखिएगा, बहुत यहाँ पे तो आपको प्रश्न सिंपल लग रहा होगा, जब कम्पिटिटिव एग्जाम में बैठेंगे तो बहुत टफ प्रश्न लगते हैं। जोगिंद्र जोगिंदरनगर पठानकोट का जो रोड है उसके साथ में ही मंडी के बगल में एक ब्रिज बनाया गया है, उसके साथ में ही काफ़ी भव्य और सुंदर मंदिर है। तो याद रखिएगा कि मंडी जिला के आपसे बात की जाए भीमाकाली मंदिर के बारे में तो आप भियोली स्थान को याद रखेंगे। मंडी जिला में नवाही देवी मंदिर कहाँ पर स्थित है? सरकाघाट, सुंदरनगर, जोगिंदरनगर या धर्मापुर अलाइड सर्विसेज में प्रश्न पहले भी पूछा जा चुका है। सरकाघाट में स्थित है नवाही माता का मंदिर। मंडी जिला में प्राचीन शैलजा देवी मंदिर कहाँ पर स्थित है? सुंदरनगर, बलद्वाड़ा, सिराज या फिर जोगिंदरनगर। तो याद रखिएगा शैलजा, देखिए नवरात्रों में भी शैलजा माता की पूजा की जाती है। देखिए इनका मंदिर कहाँ पे है जी? बलद्वाड़ा में। देखिए इस तरह के थोड़े से यूनिक प्रश्न के लिए आप हमें सहयोग कीजिए, क्योंकि जो हमारी हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब है हम उसे निरंतर अपडेट करेंगे और भी बेहतर उस किताब में जानकारी सम्मिलित करने का प्रयास करेंगे। उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में अपने आसपास के क्षेत्रों की जानकारी भी हमें देते रहिएगा, उसके लिए हमारी टीम सदैव आपकी आभारी रहेगी।
ये वही किताब है जिस किताब की मैं आपसे बात कर रहा हूँ, हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब। इस किताब से वर्तमान में विभिन्न तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, उसके ऊपर हम समय समय पर वीडियो भी लेकर आ रहे हैं। तो आप इस किताब को हमारी website Elite Study co dot in से घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं। आप सीधे आ, हमारी वेबसाइट पर जाइए और वहाँ से आपको पेमेंट करनी है और इंडियन पोस्टल सर्विसेज के माध्यम से किताब आपके घर पहुँचा दी जाएगी। Current affairs की बात करें तो वर्तमान विभिन्न तरह की परीक्षाओं में current affairs की तवज्जो दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। लेकिन उत्कृष्ट अध्ययन सामग्री की बात करें तो उसके लिए आ, हो सकता है आपको तीन चार पाँच मैगजीनें लेनी पड़े। तो हमारी टीम आप लोगों के लिए दो पत्र दो इस तरह की बुक्स लाई है। एक बुक्स में आपको जनवरी से लेकर जून तक के, दूसरी में आपको जुलाई से लेकर सितंबर तक के, यानी नौ महीने के current affairs होंगे। इसमें हिमाचल प्रदेश के current affairs है, गिरिराज समाचार पत्र का सारांश है, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का स्टिक सारांश है। उसके बाद जिस तरह विभिन्न तरह की अपॉइंटमेंट्स होती है, नवीनतम जानकारियाँ होती है, टेबुलर फॉर्म में डाटा भी डाला गया है। मतलब एक कंप्लीट पैकेज है जो आपको प्रारंभिक परीक्षा में फैक्ट्स की आवश्यकता होती है उसको पूरा करते हैं और मुख्य परीक्षा को लिखने के लिए भी आपके पास आंकड़े होने चाहिए। तो ये किताबें आपकी उन सारी चीज़ों को पूरी करती हैं। नवीनतम किताबों की बात करें, क्लर्क परीक्षा के पाँच हज़ार प्लस कम दस वर्षों के क्वेश्चन पेपर के साथ किताब अवेलेबल है। उसके बाद आगे यदि बात करें तो महात्मा गांधी विशेषांक और जीआईटी की किताब भी कुछ ही दिनों में आपके हाथ में होगी। इसके अलावा आप विभिन्न तरह के डीलर्स के माध्यम से भी हमारी इन किताबों को प्राप्त कर सकते हैं। डीलर्स की लिस्ट आप यहाँ पे देख रहे हो। इन डीलर्स के अपने नज़दीकी किसी भी शॉपकीपर से आप संपर्क कर सकते हैं या उनके पास किताब नहीं होगी तो आप उन्हें कह सकते हैं। उनके पास हम दो से तीन दिनों में किताब पहुँचाने का प्रयास भी हमारी टीम निरंतर कर रही है। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.